अब Doubtnut App पे मिलेगा आपको क्लास सिक्स से आईआईटी जेई तक के math के साथ साथ एलेवेंथ एवं ट्वेल्थ के Physics एवं Chemistry के सभी सवाल का जवाब। बस Doubtnut App से Question ki photo खींचे और तुरंत पाए video solution. तो आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों यहाँ आप कठिन से कठिन Question का solution. हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR Study में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के द्वारा पार्ट टू रिजल्ट 2019 यानी कि 2019 का पार्ट टू का रिजल्ट दोस्तों घोषित कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों रिजल्ट घोषित करते ही स्टूडेंट को अनेकों प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट के माध्यम से हमें पूछ रहे हैं कि सर मेरा रिजल्ट panding है, हमें क्या करना होगा, मेरा रिजल्ट permoted है सर मैं क्या करूँ, मेरे एक विषय में जीरो मार्क दिया गया है, मुझे कम मार्क दिया गया है। बहुत सारे स्टूडेंट को यहाँ पर प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के द्वारा पूछे गए सभी प्रॉब्लम का समाधान बताने वाले हैं, जैसे कि आपका panding वाला को क्या करना होगा ताकि उनका रिजल्ट दोस्तों ठीक हो जाए, permoted वाले को क्या करना होगा ताकि उनका रिजल्ट ठीक हो जाए, जिनको जीरो मार्क दिया गया उन लोगों को क्या क्या प्रोसेस करना होगा ताकि दोस्तों उन लोगों का जो है रिजल्ट ठीक हो जाए, और जिन लोगों को कम मार्क दिया गया उन लोगों को क्या करना है। सो दोस्तों आज के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों का प्रॉब्लम भी क्या हो सके दोस्तों दूर हो सके। और अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आप लोगों से संबंधित सभी न्यूज़ आप लोगों तक हम पहुंचाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं panding वाले के लिए, यानी कि जो जिनका रिजल्ट panding है उसके बारे में। तो सबसे पहले तो हम लोग समझते हैं कि आखिर रिजल्ट panding होता क्यों है। दोस्तों आपको बता दें कि रिजल्ट panding होने का कारण है अगर आप एग्जाम में कहीं ना कहीं रोल नंबर या फिर जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है ये सब अगर भरने में आप कहीं प्रॉब्लम किए होंगे, ओ एम आर सीट भरने में अगर आप कहीं भी प्रॉब्लम किए होंगे, जिसके कारण दोस्तों आपका रिजल्ट क्या होता है, panding होता है। तो अब जानते हैं कि आखिर आपका जो रिजल्ट panding में है तो अब आपको करना क्या है। वैसे देखिए दोस्तों जो आपका रिजल्ट panding है तो कंप्यूटर पे आपका जो है लोड नहीं किया गया होगा, लेकिन दोस्तों आप लोग का जो रिजल्ट जो है हाथ से तैयार करके कुछ दिन के अंदर विश्वविद्यालय के द्वारा जारी कर दिया जाएगा। वैसे अगर आप लोग कंफर्म आना चाहते हैं कि आप लोग का रिजल्ट panding में क्यों है या फिर कब जो है आप लोग का जो है रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, तो दोस्तों आप लोग जो है विश्वविद्यालय जा कर के इसका जानकारी ले सकते हैं कि सर panding वाला का रिजल्ट जो है कब जारी हो जाएगा या फिर हमको क्या प्रोसेस करना होगा, इसका जानकारी दोस्तों आप विश्वविद्यालय जा कर के ले सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग जो बात करते हैं वो बात करते हैं permoted वाले के लिए कि जिनका रिजल्ट permoted है, permoted लिखा आ रहा है, उन लोगों को क्या करना है। दोस्तों आपको बता दें कि permoted होने का जो दोस्तों कारण है, सबसे पहले कारण को देख लेते हैं।
permoted का कारण है दोस्तों, जैसे कि आपका पाँच पेपर का एग्जाम होता है और उसमें से दोस्तों अगर आप किसी भी एक पेपर में आप अगर क्या हो जाते हैं, कम से कम किसी भी एक पेपर में भी अगर आप क्या कर जाते हैं, फेल हो जाते हैं, तो उस लोगों का आता है प्रमोटेड लिखा हुआ। तो अब आप लोगों को जो है क्या करना है ताकि आप लोग का जो प्रमोटेड वाला जो पेपर है वो आपका क्लियर हो सके। अगर आपको लगता है कि हमने तो उस पेपर में अच्छा लिख करके आया था फिर भी जो है विश्वविद्यालय के द्वारा कम अंक दिया गया है, तब दोस्तों आप क्या कर सकते हैं इस स्थिति में, अगर आपको पूरा कॉन्फिडेंस है कि हम अच्छा से लिख के आए थे लेकिन फिर भी हमको कम मार्क दिया गया उस पेपर में, तो इसके लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं। और हो सके तो आपका चैलेंज में क्या हो जाए, नंबर जो है बढ़ जाए तो आपका रिजल्ट क्लियर हो सकता है प्रमोटेड वाले का। अगर आपको पूरा कॉन्फिडेंस है कि हमने अच्छा लिख के आया था तो आप लोग क्या कर सकते हैं, चैलेंज कीजिए, जाके अपना जो है यूनिवर्सिटी से कंसल्ट कीजिए कि आपका वहाँ जा आप चैलेंज करना कैसे है। आपको क्या करना होगा, यूनिवर्सिटी जाना होगा, ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय, और वहाँ पर एक दोस्तों आपको क्या होगा, फॉर्म मिलेगा। वो फॉर्म भर करके आप उसमें जो भी आपको फ़ी देना होगा, फ़ी दे करके रसीद कटवा लेंगे तो आपका जो है क्या हो जाएगा, आप चैलेंज हो जाएगा। और अगर आप सही में अच्छा लिखे होंगे तो आपका रिजल्ट जो है ठीक हो सकता है प्रमोटेड वाले का। और अगर नहीं, अगर आप चैलेंज करना नहीं चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि भाई हम कम लिख के आए थे, तब इसका दूस, दूसरा जो समाधान है आपका, जिसके कारण जिससे आपका क्या हो सकता है रिजल्ट ठीक हो सकता है, वो है दोस्तों कि अब आपको क्या करना होगा, अगले साल फिर से एग्ज़ाम देना होगा। जिन लोगों का प्रमोटेड जो भी पेपर एक या फिर दो दो पेपर में जिसका प्रमोटेड आया होगा, उसी दो पेपर का दोस्तों आपको क्या करना होगा, अगला साल फिर से एग्जाम जो है पार्ट वन का, पार्ट टू का आपको क्या करना होगा, देना होगा। इस तरह से आपका प्रमोटेड वाला का भी दोस्तों जो कन्फ्यूजन होगा वो दूर हो गया होगा। अब बात करते हैं जिन लोगों के किसी भी पेपर में एक या दो पेपर में जीरो मार्क दे दिया गया है, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जीरो मार्क दिया क्यों जाता है। जीरो मार्क देने का दोस्तों कारण होता है कि जो स्टूडेंट एबसेंट होते हैं उनका ही दोस्तों जीरो मार्क दिया जाता है। तो अगर आप लोग सही में एबसेंट थे और तब आपको जीरो मार्क दिया गया है, तब तो समझिए कि आपका कोई जो है चारा नहीं है, आपका रिजल्ट ठीक होने वाला नहीं है। कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि स्टूडेंट एग्जाम दिया भी रहता है फिर भी उसमें जीरो मार्क लिख दिया जाता है, यानी कि उसको एबसेंट कर दिया जाता है। तो अगर आप सही में एग्जाम दिए हैं और तब आपके मार्कशीट में जीरो लिखा आ रहा है किसी भी पेपर में, तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको कंफर्म होना यूनिवर्सिटी जा कर के कि आपको जीरो मार्क क्यों दिया गया है। यूनिवर्सिटी जाइएगा तो दोस्तों वहाँ पर आपको बताएगा कि आप एबसेंट है इसलिए जीरो मार्क दिया गया है। तब आपको क्या करना होगा, उसके लिए सबसे पहले आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे।
कि सब मेरा जो है हम प्रेजेंट थे और फिर भी हमको एबसेंट कर दिया गया है और आप अपने कॉलेज से, जिस कॉलेज से आप हैं वहाँ के प्रिंसिपल से उस पर आपको क्या करना, साइन करवाना होगा, यानी कि फॉरवर्ड करवा करके आपको जाना होगा वहाँ जहाँ आप एग्ज़ाम दिए थे। जो क्योंकि दोस्तों आप जहाँ जिस सेंटर पर एग्ज़ाम दिए थे उस सेंटर पर आपका अटेंडेंस रखा रहता है। अटेंडेंस वहाँ पर आपका जो बनाए होंगे वहाँ पर एक फ़ोटो कॉपी वहाँ पे रहता है जहाँ आप एग्ज़ाम दिए वहाँ। तो वहाँ जा कर के दोस्तों आप क्या करेंगे, अपना जो है अटेंडेंस का फ़ोटो कॉपी करवा करके और तब वो एप्लीकेशन के साथ लगा करके विश्वविद्यालय में जमा करेंगे, तो आपका जो जीरो मार्क वाला मामला है सॉल्व हो सकता है। आपका जो भी नंबर दिया गया होगा उसको फिर से चढ़ाया जा सकता है। तो ये आप लोग समझ गए होंगे जीरो मार्क वाले को कि आखिर इनको क्या करना है, क्या प्रोसेस से आपको क्या करना है, गुजरना है। अब बात करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर ये भी लिख रहे हैं कि सर हमें कम मार्क दिया गया, यानी कि हम जितना लिखे थे उतना मार्क नहीं दिया गया है। तो अगर सही में अगर आप उतना लिखे थे, अगर आपको लगता है कि भाई हम सत्तर मार्क के इतना हम लिखे थे और हमको जो है आपका जो है साठ मार्क ही दिया गया है, तो इस स्थिति में आपको जो है चैलेंज करना होगा। चैलेंज जो है जाकर के यूनिवर्सिटी में आप क्या चैलेंज का एक फॉर्म आता है, वो फॉर्म लीजिए, भरिए, चालान कटवाइए, चैलेंज होगा। अगर आप सही में लिखे होंगे तो आपको क्या होगा दोस्तों, मार्क दिया जा सकता है और आपका रिजल्ट दोस्तों क्या हो जाएगा, फिर से ठीक हो सकता है। और दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी कहना है कि सर हमारे जो प्रैक्टिकल का एग्जाम हुआ था, प्रैक्टिकल वाले में भी हमें जीरो दे दिया गया, यानी कि दोस्तों उनका कहना है कि प्रैक्टिकल के विषय में भी जो प्रैक्टिकल का नंबर मुझे मिलना चाहिए वहाँ पर दोस्तों जीरो लिखा हुआ है। प्रैक्टिकल में जीरो नंबर मिलने का तो कोई औचित्य ही नहीं बनता है। हाँ, आपका प्रैक्टिकल में जीरो मार्क हो सकता है, कब? जब आप प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम नहीं दिए होंगे, एबसेंट कर गए होंगे, तब उस स्थिति में आपको प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल में आपको जीरो मार्क दे सकता है। लेकिन अगर आप एग्ज़ाम दिए हैं तो प्रैक्टिकल में जीरो मार्क आने की कोई संभावना ही नहीं बनते हैं। और अगर आपके विषय में भी, अगर आपके प्रैक्टिकल के विषय में भी अगर जीरो मार्क लिखा आ रहा है तो अब आपको करना क्या है? अगर आपके प्रैक्टिकल वाला जो सब्जेक्ट है प्रैक्टिकल में जीरो मार्क लिखा आ रहा है और आपने सही में एग्ज़ाम दिया था, आपको पूरा याद है कि भाई हम एबसेंट नहीं किए थे, हम पूरा जो है एग्ज़ाम दिए थे, तो आपको क्या करना है अपना रिजल्ट ठीक करने के लिए? सबसे पहले तो दोस्तों आप जहाँ जो है आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे, प्रधान ये आपका जो परीक्षा परीक्षा नियंत्रक के नाम से लिखेंगे कि मेरा जो है प्रैक्टिकल में जीरो दे दिया गया है, जबकि मैंने क्या किया था, एग्ज़ाम दिया था, और उसको अपने कॉलेज के प्रधानाचार्य से आपको क्या करना होगा, फॉरवर्ड करवाना होगा, यानी कि साइन मोहर करवा करके। और आप जहाँ पर भी प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम दिए थे वहाँ पर दोस्तों आप अगर आप एग्ज़ाम दिए होंगे तो वहाँ आपका अटेंडेंस रखा होगा, वहाँ से आपको अटेंडेंस शीट ले करके उसका फ़ोटो कॉपी ले करके आपको विश्वविद्यालय जाना है।
और वहाँ आप उसको जमा करेंगे तो हो सकता है कि आपका क्या हो जाए, रिजल्ट क्या होता है दोस्तों, ठीक कर दिया जाए, कि हो जाता है आपका। ऐसा देखें हम बहुत सारे स्टूडेंट का प्रॉब्लम देखे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट का जो है क्लियर कर दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं कि आपको जानकारी अच्छा लगी होगी। अगर जानकारी अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि उन लोगों को भी सारा जानकारी पता चल सके। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आप लोगों से संबंधित सभी छोटा बड़ा न्यूज़ इस चैनल के माध्यम से हम आप लोगों तक पहुंचाते रहते हैं।
अब Doubtnut App पे मिलेगा आपको क्लास सिक्स से आईआईटी जेईई तक के Math के साथ साथ एलेवेंथ एवं ट्वेल्थ के Physics एवं Chemistry के सभी सवाल का जवाब। बस Doubtnut App से Question की photo खींचे और तुरंत पाए video solution. तो आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।
दोस्तों यहाँ आप कठिन से कठिन Question का।